नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक और mutual fund portfolio के बारे में और इस वीडियो में हमने बहुत कुछ नया ऐड किया है जो हम पिछले portfolio रिव्यूज़ में ऐड नहीं करते थे। तो अगर आप चैनल पे पुराने हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है और उसके बाद हम कुछ पोर्टफोलियोज़ अपने भी दिखाएंगे और यहाँ पे एक सब्सक्राइबर का भी portfolio जो काफ़ी अच्छा लगा, तो हमने उसका एनालिसिस किया और देखा कि अगर इसको पाँच साल तक चलाया जाता तो ये कितने पोर्टफोलियोज़ को बीट करता है, यानी कि कुछ हमारे भी पोर्टफोलियोज़ को वो बीट कर रहा है। ठीक है, उस portfolio को डीप में एनालिसिस करेंगे। अगर आप एक AGRESSIVE Investor हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। रीज़न क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे mutual fund portfolio के बारे में भी बताऊंगा कि अगर आप सिर्फ स्मॉल कैप ऐड करेंगे तो क्या होगा, ठीक है, और अगर हम तीन इक्विटी एक हाइब्रिड सब कॉम्बिनेशन देखेंगे और हर कॉम्बिनेशन का देखेंगे क्या रिजल्ट निकलता है। ठीक है, होपफुली आप समझ गए होंगे। अब चलते हैं स्क्रीन पे और कुछ कमेंट्स को रीड करते हुए, कुछ पोर्टफोलियोज़ को देखते हुए, तीन चार पोर्टफोलियोज़ यहाँ रिव्यू होने वाले हैं और अगर आप भी चाहते हैं आपका portfolio review हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप चलते हैं आगे, फटाफट से देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले हमें ये कमेंट आया, sir please review Axis small cap, sorry Axis mid cap fund. तो हमने इनको यहाँ पे रिप्लाई किया था, श्योर ब्रदर नेक्स्ट वीक आ जाएगा और वीडियो शूट हो चुकी है, एडिटिंग हो रही है, बहुत जल्दी आपके सामने एक्सिस मिड कैप की वीडियो आ जाएगी। ठीक है ना, तो अगर आप चैनल पे नए हैं या पुराने भी हैं और आप चाहते हैं कि Axis mid cap, mid cap category में एक और म्यूचुअल फंड को लाया जाए या दिखाया जाए कि ये किस क्वालिटी का है, तो उसके बारे में बात हो जाएगी उस वीडियो में। ठीक है, यहाँ पर हम देखते हैं एक कमेंट और आया हुआ है, भाई एक बात बता दूँ, किसी को मत पूछो, बस जो फंड पाँच साल से ज़्यादा है, अच्छा रिटर्न दे रहा है, उसको ही ठोक डालो बस, और क्या चाहिए तकदीर के ऊपर छोड़ दो, आ, सिर्फ कंटिन्यू करो। देखो, दो तरह के लोग मेरे पास मोस्टली, मतलब मुझे जो मैंने आज तक फेस किए हैं, पहला कुछ आते हैं कि जो हम वो कहते हैं कि हम खुद इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, और वो हो गए एक तरह के। सेकंड, जिनको हेल्प चाहिए होती है या फिर जो चाहते हैं कि सर आपकी गाइडेंस मिल जाए या आप portfolio मैनेज कर लें, तो वो सेकंड कैटेगरी हो गई। ठीक है, अब थर्ड कैटेगरी मुझे पहली बार देखने को मिली, जिन्होंने भगवान के भरोसे ही छोड़ दिया सब कुछ कि चलो भाई अब भगवान portfolio मैनेज करेंगे। तो अब इसके, इसका तो मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन मैं आप तो आप लोगों को यही कहूँगा, बेशक खुद करो या फिर मेरे थ्रू करो या किसी थर्ड पर्सन के थ्रू करो, बट ये चीज़ प्लीज़ मत करो। इससे अच्छा तो मैं आपको आठ परसेंट की एफडी बता देता हूँ कैसे होगी। स्क्रीन पे नंबर दिख रहा होगा, आप नंबर पे मुझे व्हाट्सएप करेंगे, मैं आपको आठ परसेंट वाली एफडी दे दूँगा, साढ़े आठ परसेंट वाली एफडी दे दूँगा, जिसमें आप आराम से कॉर्पोरेट एफडी करवा के इतना रिटर्न कमा सकते हैं। ये चीज़ करोगे तो बहुत नुकसान खा लोगे, ठीक है ना। मतलब छोड़ो मत अपने portfolio को, देखते रहो, थोड़ा सा रीबैलेंस करते रहो और नॉलेज अपनी गेन करते रहो, ठीक है ना। चूज़ नाइस टॉपिक, ये मुझे जो हमने गोल बेस्ड प्लानिंग वाली वीडियो बनाई थी उस पर आया था। As I started retirement planning by S I P, the same calculation you showed here, it's very satisfies me that I on a right path, thank you. ठीक है, बहुत अच्छा लगा ये कमेंट पढ़ के और हम इस सीरीज़ को कंटिन्यू करने वाले हैं क्योंकि हमें दो तीन कमेंट और आए थे कि इस सीरीज़ को कंटिन्यू करा जाए। तो आप भी अगर अपने गोल बनाना चाहते हैं, गोल बेस्ड प्लानिंग करना चाहते हैं, तो आपको बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। ये तो हो गई अब कमेंट्स की बात। अब portfolio कमेंट्स, ये देखिए यहाँ पे क्वांट का फंड, फिर से फिर से फिर से, और ये पांच क्वांट के फंड। नॉर्मली हम क्या कहते हैं सेक्टोरल फंड से दूर रहने का, तो ये देखिए सॉरी इंफ्रास्ट्रक्चर फंड और टाटा डिजिटल फंड, ये फंड आपने ले लिए। चलो कोई बात नहीं, आप एक फंड रख रहे हैं, लेकिन इसके लिए आपके पास स्ट्रॉन्ग रिसर्च होनी चाहिए कि आप एक पर्टिकुलर सेक्टर में इतना पैसा डाल रहे हैं कि वो आपके portfolio को शायद फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट ले जाए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद आप इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर में क्यों पैसा डाल रहे हैं वो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप एक ही फंड हाउस में सारा पैसा डाल रहे हैं, पाँच साल में, लास्ट पाँच साल में वो छोड़ दीजिए, लास्ट पाँच साल में, लास्ट दो तीन साल में आपने जितना रिटर्न जनरेट किया ना उसको कंपेयर कर लेना आगे आने वाले जो मैं आपको पोर्टफोलियोज दिखाने वाला हूँ, और आप अपने पोर्टफोलियोज के भी वहाँ पे रिटर्न चेक कर लेना। लास्ट फाइव इयर्स का रिटर्न चेक करना अपने portfolio का, लास्ट वन ईयर का रिटर्न चेक करना, और यहाँ पे उसको कंपेयर करना मेरे portfolio के साथ नहीं, मेरी बकेट्स के साथ नहीं, आप मिस्टर गौरव आनंद जी के portfolio के साथ ही कर लेना, ठीक है। इनका portfolio भी बहुत अच्छा बना हुआ है, बहुत अच्छा, ठीक है। और ये portfolio नेक्स्ट आने वाले समय भी ऐसा रिटर्न दे सकता है। तो अगर आप एक AGRESSIVE Investor हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा और यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आगे किस तरह से हमने एक स्मॉल कैप का कंप्लीट portfolio बनाया हुआ है और उसको इस portfolio से कंपेयर करा हुआ है, और हमारे पोर्टफोलियोज भी कुछ बने हुए हैं, कुछ मल्टी एसेट, कुछ इक्विटी वाले, कुछ हाइब्रिड, तो सब वो दिखाऊंगा आपको, ठीक है। उसके साथ आप कंपेयर कर सकते हैं। अब इन कुंदन मौर्य जी का portfolio अगर हम रिव्यू करें तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम सबसे बड़ी देखने को मिलती है। ये मेनली पैसा कहाँ डालेगा? लार्ज कैप में, large cap, large and mid, ठीक है, मेनली मिड में डालेगा वैसे तो, आ, लेकिन फिर से लार्ज एंड लार्ज। तो यहाँ पे आपके पास बहुत सारे फंड्स हो गए। तो आप एक चीज़ कर सकते हैं, मिड कैप हटा सकते हैं आप ये वाला, क्योंकि इससे क्या होगा, आपके पास दो फंड हाउस से सेम जो फंड है मिड कैप हट जाएगा आपके पास से, आपके पास आ गया एक्सिस स्मॉल कैप, और अब एसेट इमर्जिंग ब्लू चिप में आप थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ा सकते हैं, क्योंकि इसमें मिड कैप का एक्सपोजर थोड़ा सा कम रहता है कई बार, तो आप में इसमें एक्सपोजर बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसमें थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ा दीजिए और इन दोनों का एक्सपोजर आप इस तरह से रख सकते हैं, 25% ये, 25% ये, ठीक है। इन दोनों को आप किसी भी तरह से डिवाइड कर सकते हैं, 30% स्मॉल कैप में भी डाल सकते हैं, 20% भी डाल सकते हैं, या आप इनका 20-20 करके इसमें 30-30 कर सकते हैं। इस तरह से भी आप अपने portfolio को बना सकते हैं। तो ये बहुत AGRESSIVE portfolio बन जाएगा। और रियल AGRESSIVE portfolio क्या होता है वो दिखाते हैं नीचे आपको, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको बकेट्स दिख रही होंगी तो मैंने ये डी वाई investors यानी कि इनका portfolio बनाया है, जिसमें हमने पाँच स्कीम डाली थी और लास्ट वन ईयर में रफली इन्होंने इतने रिटर्न जनरेट किए होंगे, ठीक है। अब उसके बाद देखो एस आई पी डेट को लेकर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हल्का फुल्का हो सकता है पॉइंट कुछ में, और थ्री इयर्स में इन्होंने इतने रिटर्न जनरेट किए होंगे और फाइव इयर्स में इनके इतने रिटर्न जनरेट हुए होंगे। तो इनका ये portfolio इस तरह से दिख रहा है कि हाँ इस तरह से इन्होंने रिटर्न जनरेट किए होंगे, ठीक है। अब हमारे portfolio से अगर मैं इसको कंपेयर करूं तो लास्ट वन ईयर में तो ये किसी चीज़ को बीट नहीं कर पा रहा, लेकिन थ्री इयर्स में ये हमारे इक्विटी portfolio जो सिर्फ और सिर्फ ये लगा लीजिए जिसमें गोल्ड भी है, जिसमें एक हाइब्रिड भी है और तीन ही इक्विटी हैं, तो उसको बीट कर रहा है और लॉन्ग टर्म में भी उसको बीट कर रहा है, तो इनका portfolio अच्छा है, ठीक है। हाँ, अगर मैं AGRESSIVE फंड्स की बात, AGRESSIVE फंड की बात करूँ कि अगर मैं पाँचों इक्विटी लेता हूँ तो वहाँ पे इनका portfolio हर जगह पीछे रह जाता है और यहाँ पे रफली एक परसेंट पीछे है फाइव ईयर्स में। और एक चीज़ और है जिस वजह से इस portfolio में सिर्फ एक परसेंट का ही डिफरेंस है आ, कि ये वाले फंड्स जो हैं वो रेगुलर फंड्स हैं, क्योंकि अगर आप हमारे थ्रू लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको रेगुलर फंड्स मिलेंगे, लेकिन फिर भी आप रिटर्न जनरेट कर लीजिए। आपको डायरेक्ट में ज़्यादा मिलते हैं ना, तो डायरेक्ट में कैसे ज़्यादा मिल रहे हैं यहाँ पे? अगर आप खुद भी कर रहे हैं तो आप खुद एटीन नाइनटीन परसेंट रिटर्न निकाल पा रहे हैं। लास्ट वन ईयर का रिटर्न कंपेयर कर लीजिए, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं मतलब इसको कंपेयर करने को बोल रहा, लेकिन मैं इनका portfolio फिर भी बोल रहा हूँ अच्छा है। अगर आप इसे खुद आगे इसी तरह से चला सकते हैं, खुद मैनेज कर सकते हैं, जो भी ख़राब परफॉर्म कर रहा है उसे हटा सकते हैं, तो ये वाली चीज़ आपके साथ नहीं होगी। ये वाली तो आपको मिल गई बढ़िया, ये भी मिल गया, लेकिन ये फिर अगर एक दो साल चलता रहा तो ये रिटर्न और नीचे जाते जाएँगे, ठीक है। यहाँ ये बकेट एक्टिवली मैनेज होती है जिस वजह से इसके रिटर्न थोड़े से एक्स्ट्रा हैं। और अगर जो लोग बोलते हैं कि स्मॉल कैप का ही portfolio बना लो, जो चार चार स्मॉल कैप पाँच पाँच स्मॉल कैप ऐड कर लेते हैं, वो भी नहीं बीट कर पाए थ्री ईयर्स में और लास्ट वन ईयर में भी। देख लीजिए जो AGRESSIVE portfolio है। और एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे डिफरेंस देखो बहुत ज़्यादा नहीं है, थ्री फोर परसेंट का बेशक डिफरेंस हो, लेकिन इनका portfolio बहुत सेफ है क्योंकि प्रॉपर डाइवर्सिफाइड है। तो अगर मैं यहाँ रैंकिंग दूँ ना, चलो ऊपर वाले portfolio को हम छोड़ देते हैं, अगर मैं रैंकिंग दूँ इन तीन में से, यहाँ पे इनका Investor का portfolio फिर भी सेकंड नंबर पे रहेगा। जो लोग पूरा स्मॉल कैप का portfolio बना लेते हैं उनको नहीं बनाना चाहिए, ठीक है। तो अब इनका portfolio हम रिव्यू करने वाले हैं और हमने क्या किया, ये portfolio है Canara Robeco small cap, Parag Parikh flexi cap, PGIM India mid cap, quant active और एसबीआई कॉन्ट्रा। अगर इन्होंने ये portfolio बनाया है, दस हज़ार रुपये का portfolio बना है। और अगर हम थोड़ा सा नीचे जाएं तो आप ये देखिए, इतना फोर्टी फोर रफली और फोर्टी वन मिड कैप में, थर्टीन परसेंट स्मॉल कैप में होते हुए भी इन्होंने ज़बरदस्त रिटर्न जनरेट कर रखे हैं। तो ज़रूरी नहीं है आपको स्मॉल कैप में डाल के अपने पैसे को बहुत ज़्यादा रिस्क पे लगा के ही रिटर्न जनरेट करने हैं। एक परसेंट के रिटर्न में आप बहुत ज़्यादा AGRESSIVE हो जाओगे और बेमतलब अपना पैसा गंवाने के भी चांसेस बढ़ा बैठोगे, क्योंकि स्मॉल कैप में जब गिरावट आती है तो बहुत ज़्यादा portfolio को खा जाती है, ठीक है। उस समय पैनिक करना सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और पता नहीं वापस portfolio कब तक रिकवर करेगा, तो वो एक इमोशनल दौर से गुजरना ना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो इससे अच्छा तो ये है कि ये portfolio रखो, गिरेगा भी नहीं इतना और चढ़ेगा भी अच्छे से, ठीक है। और ग्रोथ आपका portfolio है, लार्ज कैपिटलाइजेशन है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा पैसा पराग पारिख की वजह से रफली फाइव परसेंट पैसा आपका जाता है यूएस मार्केट में, बाकी इंडियन मार्केट में ही है। फाइनेंशियल सेक्टर में ट्वेंटी थ्री परसेंट, सर्विसेज में ट्वेल्व परसेंट, हेल्थ केयर, टेक्नोलॉजी इतना बढ़िया ना, मतलब मुझे केमिकल अगर यहाँ सेक्टर मिल जाता ना तो ये मज़ा आ जाता। क्यों? क्योंकि मोस्टली हम क्या कहते हैं कि फाइनेंशियल सेक्टर में twenty two percent, twenty percent हो, थोड़ा सा चलो एक आधा परसेंट एक्स्ट्रा हो गया यहाँ पे। हेल्थ केयर में हमें आठ परसेंट के आसपास मिल गया, टेक्नोलॉजी में सात परसेंट के आसपास मिल गया। तो ये जो सेक्टर मुझे मिल गए ना ऊपर अपने टॉप फोर में, तो बढ़िया है। केमिकल सेक्टर नहीं मिला और इंश्योरेंस सेक्टर तो वैसे ही नहीं मिलने वाला आपको कहीं पे भी, तो वो तो आपको अलग से ही ख़रीदना पड़ेगा। तो अलग से ख़रीदने की बात जब हम करें तो यहाँ पे आप कुछ स्टॉक्स हैं जो ख़रीद सकते हैं, जैसे सन फार्मास्यूटिकल कंपनी हो गई, और नीचे अगर मैं थोड़ा सा और जाऊँ तो यहाँ पे फाइन ऑर्गेनिक हो गई दो, डॉक्टर लाल पैथ लैब तीन, S B I card, Varun beverages, ये सारी कंपनियां हो गई जिनको आप खरीद सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं फ्यूचर प्रोजेक्शन की बात करूं यहाँ पे इनके portfolio की, तो एक चीज़ हमने जो मिस करी वो ये कि अगर आप दस हज़ार रुपये डालते रहते हैं, दस हज़ार डालने के बाद आपको फिफ्टीन परसेंट अगर रिटर्न मिलते रहते हैं, अभी आप सेवनटीन एटीन परसेंट जनरेट कर रहे हैं, अगर ट्वेंटी परसेंट में आप इतना रिटर्न जनरेट कर पाए, जो कि बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी हमने अगर कैलकुलेट करें तो आपका रफली एक करोड़ इक्यावन लाख रुपए बनता है, ठीक है। आपको चाहिए कितना? अगर आज के टाइम पे आपको एक करोड़ रुपया चाहिए तो उस टाइम के हिसाब से आपको एक करोड़ पचपन लाख रुपया चाहिए होगा, ठीक है। तो इसके लिए और डीप प्लानिंग करनी ज़रूरी है मेरे हिसाब से। तो आप इसको प्लान करके चलें कि आप आज के टाइम के हिसाब से एक करोड़ रुपया बना सकते हैं बहुत आराम से। और अभी तो मैंने इसमें कोई लमसम अमाउंट नहीं डाला और स्टेप अप नहीं डाला, लेकिन अगर आप डालेंगे तो आप इस अमाउंट तक बहुत आराम से पहुंच जाएंगे। और आज के टाइम पे एक करोड़ रुपया मतलब साठ सत्तर लाख रुपया और एक दो गोल के लिए आपका पैसा बहुत है, ठीक है। बाकी स्टेप अप करेंगे तो इससे भी काफ़ी ऊपर निकल जाएंगे और रफली आज की वैल्यू के हिसाब से आप 1.2, 1.3 करोड़ तक बहुत आराम से पहुंच जाएंगे। होपफुली आपको सब समझ आ गया होगा। इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।